बसंतपुर नाम के गांव में पति पत्नी रहते थे, महेश और श्रावणी। उनकी एक बेटी थी, कोमल। जमींदार थे वो, खुशहाल परिवार था उनका। एक दिन महेश काफी परेशान था। घर आकर, जिनको अपना समझा उन्होंने ही धोखा दे दिया। मैंने कभी नहीं सोचा था कि मेरे साथ ऐसा होगा। यूं बातें करे जा रहा था। उतने में श्रावणी आकर पूछती है, क्या हुआ, आप इतने परेशान क्यों हैं? मेरे दोस्त श्रावणी, मैंने उन पर भरोसा किया, बिजनेस में पैसा लगाया, पर आखिर में उन्होंने मेरे साथ धोखा किया, मेरे सारे पैसे डूब गए। आप परेशान मत होइए, उन्हें उनके किए की सजा जरूर मिलेगी। भगवान हमेशा सच और ईमानदारी का साथ देता है। यूं महेश को तसल्ली देकर वो चली जाती है। महेश अकेला बैठ सोच रहा था। रात हो जाती है। सुनिए, आप सुबह से परेशान हैं, ना कुछ खाया ना पिया आपने। मुझे भूख नहीं है श्रावणी। मेरे करीबी दोस्त मेरे साथ धोखा कर सकते हैं, इस बात पर यकीन नहीं हो रहा। मैंने हमेशा अपने दोस्तों पर भरोसा किया, वही मेरे साथ धोखा करने लगे तो फिर जीने का क्या मतलब है। महेश काफी व्यथित हो जाता है। सुनिए, आप ऐसा मत कहिए। पैसों का क्या, पैसे फिर से कमा लेंगे, पर जिंदगी एक ही बार मिलती है। आप यूं मायूस मत होइएगा, सब ठीक हो जाएगा। महेश भी ठीक है कहकर सो जाता है। अगले दिन सुबह श्रावणी महेश को नींद से जगाने लगती है। सुनिए, उठिए ना, सुबह हो गई है। सुनिए, उठिए ना। श्रावणी चिंतित हो जाती है। महेश उठ नहीं रहा था। वो उसके सीने पर सिर रखकर धड़कन सुनने की कोशिश करती है। महेश मर चुका था। श्रावणी जोर जोर से रोने लगती है। हे भगवान, ये क्या हो गया? आप मुझे और अपनी बेटी को यूं अकेला छोड़ चले गए। <laughs> श्रावणी का रोना दिल दहला देने वाला था। वो आवाजें सुनकर कोमल वहां आ जाती है। माँ, बाबा को क्या हुआ? माँ, माँ, बाबा भगवान के पास चले गए हैं बेटा। रोते हुए वो बेटी से कहती है। बाद में महेश के अंतिम संस्कार हो जाते हैं। कुछ दिन बीत जाते हैं। एक दिन एक आदमी कुछ कागजात लेकर आता है।
बहन जी, आपके पति ने मुझसे कर्जा लिया था। आपका ये घर उन्होंने मेरे नाम कर दिया है उस कर्जे के बदले में। ये रहे उसके कागजात। श्रावणी कहती है, यूं अचानक घर खाली करना मुमकिन नहीं मेरे लिए। कुछ दिन की मोहलत दीजिए, मैं अपने लिए कोई घर ढूंढकर फिर चली जाऊंगी। पर वो आदमी सुनने के लिए तैयार नहीं था। असहाय स्थिति में श्रावणी कोमल को लेकर वहां से चली जाती है। ऐसे अचानक घर से निकलकर कहां जाए? वो एक पेड़ के पास बैठ जाती है, सोचने लगती है। आपने ये क्या कर दिया? हमारे सिर पर छत तो रख देते। जमींदार की बहू और पोती आज दर दर की ठोकरें खा रही है। श्रावणी रोते हुए बड़बड़ा रही थी। इस सदमे से वो बहकी बहकी बातें करने लगती है। उसे पागलपन का दौरा पड़ता है। कोमल बेचारी उम्र में छोटी ये जान नहीं पाई। माँ, माँ, मुझे भूख लगी है माँ, कुछ खाने के लिए चाहिए माँ। ये मांग रही थी, पर श्रावणी अपना मानसिक संतुलन खो चुकी थी। वो कोमल की बातों पर ध्यान नहीं देती। कोमल बेचारी, माँ सुनो ना माँ, माँ कुछ तो बोलो माँ, माँ भूख लगी है माँ, माँ, यूं रोए जा रही थी। तभी दूर से एक हाथी उन्हें देख रहा था। वो मन ही मन, बेचारी बच्ची भूख से बेहाल है, उसकी माँ की दिमागी हालत ठीक नहीं लगती। हाँ, मुझे उस बच्ची के लिए खाने का इंतजाम करना होगा, सरोजा से पूछता हूँ। यूं सोच वो हाथी अपनी मालकिन सरोजा के पास जाता है। सरोजा ठेले पर फल बेचती थी। हाथी उसके पास जाकर केले मांगता है। ओहो, अब भूख लगी है साहब को। सुबह तो काफी तेवर दिखा रहे थे। हाँ, यहाँ नहीं रहूंगा, चला जाऊंगा। निकल भी गए, अब क्या हुआ, वापस आ गए? केले मेरे लिए नहीं, छोटी बच्ची के लिए चाहिए। हाथी उसे बताने की कोशिश करता है इशारों से। सरोजा कहती है, छोटी बच्ची कहाँ है, चलो दिखाओ मुझे। और सरोजा ठेला ढोते हुए हाथी के पीछे पीछे जाने लगती है। सरोजा उन दोनों को देखती है, उनके पास जाकर, बेटा ये कौन है, यूं पूछती है। ये मेरी माँ है, पर वो मुझसे बात नहीं कर रही, कोमल रोते हुए बताती है। सरोजा ये देख मन ही मन सोचती है।
ये तो अच्छे अमीर घर के लगते हैं, पर ऐसे रास्ते पर भूखे प्यासे बैठे हैं। समझ में नहीं आ रहा, न जाने क्या हादसा हुआ है इनके साथ। बेचारी, इसकी दिमागी हालत ठीक नहीं लगती। सरोजा हाथी से, भीम, वो केले ले आना जरा, यूँ कहती है। हाथी केले लेकर आता है। सरोजा वो केले कोमल को देती है। बेटा, ये लो, ये केले खा लो, तुम्हारी भूख मिट जाएगी और अपनी माँ को भी खिलाना, यूँ कहती है। बाद में सरोजा और भीम वहाँ से चले जाते हैं। कोमल केले खाती है, माँ को भी खिलाती है। कुछ दिन बीत जाते हैं। सरोजा और भीम रोज उनके लिए फल और भोजन लाया करते थे। एक दिन हाथी सरोजा से, सरोजा, उन दोनों को देख दया आती है, उनकी कुछ मदद करनी चाहिए। सरोजा कहती है, मैं भी वही चाहती हूँ, पर वो कौन है, कहाँ से आई है, पता नहीं, और हमारा घर तो इतना छोटा है, कैसे रहेंगे हम सब वहाँ? लेकिन मेरा दिल भी नहीं मान रहा, उसकी मदद करना चाह रहा है। सरोजा, आज से तुम जो कहोगी वो काम मैं करूँगा, रोज ठेला भी साफ करूँगा, फल भी लगा दूँगा ठेले पर। मुझे एक वक्त ही खाना खिलाओ, मैं रह लूँगा, पर उन दोनों को घर ले आओ, उन्हें खाना खिलाओ। बेचारी, उस पर दया आती है। अरे, तुम ही उन पर इतनी दया दिखा रहे हो, इसके बाद भी मैं उनकी मदद ना करूँ तो मेरा तो मनुष्य जन्म ही व्यर्थ है। तुम्हारी बात मुझे ठीक लगी, हम सारे रह लेंगे एक साथ, जो भी मिलेगा बांट कर खा लेंगे। तुम उन्हें घर ले आओ, जाओ। हाथी खुशी से सिर हिलाने लगता है, उनकी तलाश में निकल पड़ता है। उसे माँ बेटी दोनों दिखाई देती है। हाथी कोमल के पास जाकर उसे साथ चलने के लिए इशारा करता है, पर कोमल डर जाती है, माँ के पीछे छिप जाती है। तब हाथी, डरो मत, डरो मत, यूँ इशारा करके उन्हें अपनी पीठ पर बिठाकर सरोजा के पास ले जाने लगता है। कोमल इस सवारी से खुश हो जाती है। कितना मजा आ रहा है ना, यूँ कहकर तालियाँ बजाने लगती है। कुछ देर बाद वो सरोजा के घर पहुँच जाते हैं। सरोजा कोमल से, बेटा तुम दोनों यही रहना मेरे पास, मैं तुम्हें खाना खिलाऊँगी, पढ़ाऊँगी, स्कूल भेजूँगी, रहोगी ना यहाँ? यूँ पूछती है। हाँ माँ जी, यही रहेंगे। माँ ये शब्द सुनकर सरोजा की आँखें भर आती है। ये देख कोमल पूछती है, आप क्यों रो रही है?
हाथी भीम भी क्या हुआ यूं इशारा करता है। भीम, बच्ची ने मुझे माँ कहकर बुलाया। मुझे मेरी बेटी याद आई। मेरी बेटी और मेरे पति एक हादसे में मर गए। उनके साथ मेरा जीवन खुशहाल था, पर अब मेरी बेटी जिंदा होती तो इसके जितनी होती उम्र में। सरोजा व्यथित हो जाती है। भीम, सारे मुझे छोड़कर चले गए, पर तुमने मेरा साथ नहीं छोड़ा। तुम्हारी माँ मरने के बाद तुम अकेले थे, तब मेरे पति तुम्हें घर ले आए। तुम्हारी देखभाल करने पर आज तुम मेरा सहारा बने हो। न जाने किस जन्म का रिश्ता है हमारा। सरोजा यूं भीम से कहते हुए दुखी हो जाती है। तब कोमल, माँ आप दुखी मत होना, मैं भी आपकी बेटी हूँ। आज से मुझे एक और माँ मिल गई। कोमल उन दोनों से लिपट जाती है। सरोजा भीम दोनों खुश हो जाते हैं। उस दिन से सरोजा कोमल और उसकी मां श्रावणी की भी देखभाल करने लगती है। भीम के साथ वो तीनों खुशी खुशी रहने लगती है। सरोजा की अच्छाई ने इंसानियत की मिसाल कायम रखी थी। अब हम देखने जा रहे हैं एक बहू का साहसी खेल। उसका नाम है कल्पना। कल्पना एक दिन रोते हुए, हाय इतनी जल्दी मर गई तुम, तुम्हारा पति और बच्चे तुम्हारा इंतजार कर रहे हैं। यूं कल्पना रोए जा रही थी। तभी उसकी सास देवी वहां आ जाती है। कल्पना, क्या हुआ? क्यों रो रही हो? किसी की तबीयत ठीक नहीं है क्या? बताओ। तुझे क्यों बताऊं? इस सीरियल में हीरोइन मर गई सासू माँ। इस बात से अनजान उसका पति और बच्चे उसके आने का इंतजार कर रहे हैं। अरे तो ये सीरियल का भूत है। मुझे लगा किसी रिश्तेदार को कुछ हो गया, डर गई थी मैं। बंद करो ये सीरियल देखना, अपना काम करो जाकर। तुम्हारा पति घर आने का समय हो गया है। ठीक है सासू माँ। यूं कहकर कल्पना घर के काम करने लगती है। उतने में उसका पति खेतों से काम कर घर लौटता है। कल्पना, कल्पना, कहाँ हो? यूं बुलाने लगता है। कल्पना रसोई में रो रही थी। ये देख, क्या हुआ, क्यों रो रही हो? माँ ने कुछ कहा तो नहीं? नहीं नहीं, सासू माँ तो बहुत अच्छी है। मैं किस्मत वाली हूँ जो ऐसी सास मिली मुझे। फिर क्यों रो रही हो? आओ मेरे उचक के सैया, इस सीरियल में सास बहू पर अत्याचार कर रही है, वो याद आते ही मेरे आंसू निकल जाते हैं।
ये बात सुनकर पति को गुस्सा आता है। अरे, तेरा ये सीरियल का पागलपन दिन ब दिन बढ़ रहा है। इसी वजह से कहीं पागल खाने में न जाना पड़े। कल से बंद करो ये सीरियल देखना। ठीक है, कल से ना आज एक दिन देखकर कल से सिनेमा देखती हूँ। तुम नहीं मानोगी, सीरियल देखकर ये हाल है। सिनेमा देखोगी तो हमारी तो बैंड बजा दोगी। यूँ कहते हुए पति वहाँ से चला जाता है। कल्पना रसोई का काम खत्म करके पति और सास को खाना परोसती है। वो खाना शुरू करते हैं। आहा, बहू के हाथ का खाना अव्वल है। सास तारीफ़ करती है। बहू खुश होकर, सासू माँ, कल से और बढ़िया बनाऊँगी। नई नई रेसिपीज मैं खुद तैयार करूँगी। वो दोनों ये सुनते ही गई भैंस पानी में यूँ सोचते हैं। नई रेसिपीज क्यों? यही खाना ठीक है, सास कहती है। ठीक है सासू माँ, मैं तैयार रहती हूँ, पर आपको ना मुझ पर भरोसा ही नहीं है, रहने दीजिए। मायूस होकर कल्पना कमरे में चली जाती है। वो दिन बीत जाता है। अगले दिन सुबह बहू टीवी देख रही थी। तब एक एड आती है। एक औरत अपने बालों के बल से कार खींचती है। बहू उसे देख, ओह, ये क्या बालों से कार खींच रही है? ये कैसे हो सकता है भला? यूँ सोचने लगती है। उतने में सास आती है। आज क्या हुआ? क्या सोच रही हो बहू? सासू माँ, हम बलवान हो तो हमारे बाल भी तंदुरुस्त होते हैं ना? हाँ, हमारी सेहत अच्छी हो तो हमारे बाल भी तंदुरुस्त होते हैं। पर ये क्यों पूछ रही हो? कुछ नहीं सासू माँ, टीवी पर एक एड देखी मैंने, उसमें एक औरत अपने बालों से कार खींच रही थी। मैं भी तंदुरुस्त हूँ, मेरे बाल भी स्ट्रांग है, मैं भी ये साहस करना चाहती हूँ, सबकी वाह वाह पाना चाहती हूँ, बहू कहती है। सास ये सुनकर दंग रह जाती है। ऐसी उटपटांग हरकतें करके अपनी जान जोखिम में मत डालना, समझी? हाँ हाँ, समझ गई। मैं ये साहस करूँगी और लोग मेरी तारीफ़ करेंगे, इसलिए आपके पेट में जलन हो रही है। ओहो, मैं क्या करूँ इसका? चुप कर, जा अपना काम संभाल, सास गुस्से से कहती है। बहू भी कमरे में चली जाती है। उस रात सब सो रहे थे। बहू बाहर आकर, हम्म, यह कार किसके पास है? हाँ, मोहन के घर के सामने कार होती है, उसे तो लॉक भी नहीं करते वो लोग। उसे मेरे बालों के बल खींच के यहाँ तक ले आऊँगी, तब पता चलेगा सबको मेरी ताकत के बारे में। कल्पना यूँ सोचकर उस कार के सामने वाले हिस्से को अपने बालों से बांधकर खींचने लगती है। उतने में एक बुज़ुर्ग आदमी उसे देख लेता है।
उसके पास जाकर,
अरे बेटा, ये क्या कर रही हो? कार की चोरी तो नहीं कर रही ना तुम?
मैं चोर नहीं हूँ चाचा जी, मेरे इन लंबे बालों से इस कार को दूर तक खींच सकती हूँ। यही मेरा टारगेट है, देखिए आप भी। ये सुनकर वो बूढ़ा आदमी चिल्ला चिल्ला कर सबको वहां बुलाता है। उसकी चीखें सुनकर सारे वहां इकट्ठा हो जाते हैं।
आओ आओ, ये लड़की अपने बालों से इस कार को खींचने वाली है, आओ देखते हैं सब लोग मिलके।
वहां आए लोग भी कल्पना का हौसला बढ़ाते हैं। खींचो खींचो, जोर लगा के खींचो, तुम कर पाओगी, यूं चिल्लाते हैं सारे। उनका प्रोत्साहन देख कल्पना और स्फूर्ति से कार खींचती है। खींच रही हूँ, देखिए खींच रही हूँ, यूं कहते हुए सारी ताकत लगाकर खींचती है। उतने में सास, अरे ओ पागल, मेरे बाल क्यों खींच रही हो, छोड़ो छोड़ो, यूं चिल्लाने लगती है। इस बात से बहू की नींद खुल जाती है। सासू माँ, ये आपके बाल है? आए, मैं तो कार समझकर खींच रही थी, ये तो सपना था। सासू माँ, आपको दर्द तो नहीं हुआ ना? मुझे माफ कर दीजिए। अरे ओ करमजली, तेरा क्या करूं मैं, रोज रोज ये पागलों जैसी हरकतें कर रही हो। सास उसे डांटती है। कुछ दिन बीत जाते हैं, पर बहू सीरियल देखना नहीं छोड़ती। वो बचत के नाम पर कंजूसी करना सीख जाती है। सास को भी कंजूस बना देती है। वो दोनों घर में खाना बनाना छोड़ देती है। किसी न किसी बहाने पड़ोसियों से दाल, सब्जी, रोटी लाकर खाने लगती है। एक बार रात के समय सास टीवी देख रही थी, तभी बहू आकर, सासू माँ आज क्या खाना बनाऊं, यूं पूछती है। ये क्या अजीब सवाल है, तुम्हें अब नए से सिखाना होगा क्या? वही करो जो रोज करती हो, पागल कहीं की। ये क्या, मुझे क्यों डांट रही है आप? मैंने क्या कहा? हम खाना बनाएंगे तो रसोई में सामान खत्म हो जाएगा, हमें बचत करनी चाहिए, इसीलिए पड़ोस की रजनी से सब्जी ले आती हूँ। क्या? नहीं नहीं, रजनी आजकल अच्छी सब्जी नहीं बना रही। पर क्या करें, हम खाना बनाएंगे तो खत्म हो जाएगा सामान। हम्म, ठीक है, जो तुम्हें ठीक लगे वैसा करो। और सास टीवी देखने लगती है और कल्पना सोचने लगती है कि किसके घर स्वादिष्ट सब्जी मिलेगी। उतने में बिजली चली जाती है। सास बुलाने लगती है, बहू कहाँ हो, लालटेन ले आना जरा।
ठीक है सासू माँ, यूं कहकर बहू लालटेन ले आती है। सास पूछती है, कहाँ है लालटेन? ये रहा सासू माँ, ले आई हूँ। फिर अंधेरा क्यों है? आपने लालटेन लाने को कहा, जलाने को नहीं। मैं सोच ही रही थी तुम ऐसा ही कुछ करोगी। तुम्हारे दिमाग की बत्ती तो कभी जलती ही नहीं। सास उसे बातें सुना रही थी। उतने में रजनी उनके घर आती है। सासू माँ, सासू माँ, यूं बुलाने लगती है। तब बहू बाहर आ जाती है। ये क्या, तुम्हारी सास को बुलाने पर तुम आ गई? क्या कर रही है सासू माँ? और झगड़ा किस बात का? चिल्ला रही है तुम पर। कुछ नहीं, यूं ही, उन्हें तो बहाना चाहिए। ओह ठीक है, पर क्या कर रही है तुम्हारी सास? टीवी देख रही है। अरे बिजली तो है नहीं, फिर टीवी कैसे देख रही है? अरे बिजली चली गई है, टीवी नहीं ना। ओह, शब्दों में घुमा रही हो, छोड़ो, थोड़ी शक्कर चाहिए थी मुझे। ओह, मेरे पास भी ना थोड़ी सी ही है, मैं तुम्हें दे दूंगी तो कैसे चलेगा? हमेशा हमारे घर से सब्जी ले जाती हो, कभी कुछ मांगने पर दिया है कभी? कंजूस कहीं की। मुझे कंजूस कह रही हो? तुम कंजूस, तुम्हारा खानदान कंजूस। दोनों आपस में बहस करने लगती है। उतने में बिजली आती है। रजनी कहती है, मेरी मती मारी गई थी जो शक्कर मांगने आई तुम्हारे पास, मेरी जूती से मैं ही सिर पर मार लेती हूँ। सुनो, तुम सिर पर जूती मारोगी ना तो वो टूट जाएगी, उसे फेंकना मत, मुझे दे देना। छी छी, ये किस लेवल की कंजूसी है। रजनी यूं कहते हुए वहां से चली जाती है। कल्पना कहती है, फिर क्या समझी तुम, मेरी कंजूसी के आगे कोई नहीं टिक पाएगा। दोस्तों, आप क्या कहते हैं, आएंगे हमारे घर? आइएगा, जरूर आइएगा, पर आते वक्त फल मिठाई ये सब लाना भूलिएगा मत, ठीक है? अगर आप हमारे घर आए तो मैं खुद अपने हाथों से आपको पानी पिलाऊंगी, पीकर चले जाइएगा। आएंगे ना आप? फिर कब आएंगे, कैसे आएंगे, और हाँ साथ में क्या-क्या लेकर आएंगे, ये कमेंट करके हमें बताइए। तब तक के लिए अलविदा, अगले वीडियो में आपसे मुलाकात होगी। ये कहानी आपको पसंद आई हो तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और ऐसी मजेदार kahaniyan देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching.